तो दोस्तों आज के इस वीडियो के जरिए मैं आप लोगों को दिखाने जा रही हूँ कि कैसे आप Kotak Securities का डीमेट और Trading account को क्लोज कर सकते हो ऑनलाइन। दोस्तों अगर आपने Kotak Securities का अकाउंट क्लोज करना है यानी बंद करना है तो दोस्तों आपको इस बार किसी भी ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी मोबाइल से ही यानी ऑनलाइन प्रोसेस के ज़रिए आप Kotak Securities का डीमेट और Trading account को क्लोज कर सकते हो यानी बंद कर सकते हो। तो फिलहाल आज के इस वीडियो के जरिए मैं आपको step by step full process दिखाने जा रही हूँ। मैं लाइव आपको करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे आप Kotak Securities का डीमेट और Trading account को क्लोज कर सकते हो। आपको यहाँ पर बहुत सारे चार्जेस देना पड़ता है। आप अगर इस अकाउंट को इस्तेमाल नहीं करते हो, बाय सेल या ट्रेड नहीं करते हो, फिर भी आपको ये एम सी ये एम सी चार्ज देना होता है जो तकरीबन छः सौ रुपया का आ जाता है पार ईयर यानी हर साल। तो भला ऐसे में है कि अगर आपने Kotak Securities पे अकाउंट खोल लिए तो उस अकाउंट अभी की अभी क्लोज कर दिए जो आप ऑनलाइन ही कर सकते हो।
तो दोस्तों अपना Kotak Securities का अकाउंट क्लोज करने के लिए आपको एक मेल करना है कोटक बैंक पर। तो इसलिए सबसे पहले आपको अपना जीमेल पर जाइएगा। जीमेल पर जाने के बाद यहाँ पर जो प्लस साइन है इस प्लस साइन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको एक मेल करना है कोटक बैंक पर। तो मेल आपको वही जीमेल से कीजिएगा जिस जीमेल के जरिए आप अपना Kotak Securities का अकाउंट खोली थी। यानी जब आप Kotak Securities का अकाउंट खोली थी तो उस वक्त आपसे एक जीमेल मांगा गया था, वहाँ पर जो ही जिस जीमेल आप दी थी वही जीमेल से आपको ये मेल करना है। तो मेल यहाँ पर जो टू है टू पे लिखना है, यानी ये जो मेल है ये मेल आपको करना है service dot securities at the rate Kotak dot com. जी दोस्तों आपको इस ईमेल आईडी पर ही मेल करना है service dot securities at the rate Kotak dot com पर। यहाँ पर जो सब्जेक्ट है सब्जेक्ट में आपको लिखना है request to request to close my demat and trading account, demat and trading account. जी दोस्तों आपको सिंपल इतना ही लिखना है। और यहाँ पर जो कंपोज मेल है कंपोज मेल पे आपको लिखना है respected Kotak security team, I want to close my Kotak demat and trading account. और नीचे यहाँ पर आपको अपना क्लाइंट आईडी और आपका डीमेट अकाउंट नंबर डालना होता है। आपका क्लाइंट आईडी और आपका डीमेट अकाउंट नंबर आप अपना जो Kotak Securities का ऐप है उसके अंदर जाइएगा, उसके बाद अपना प्रोफाइल पे जाइएगा, वहाँ पर आपको नजर आएगी आपका क्लाइंट आईडी और आपका डीमेट अकाउंट नंबर। उसके बाद आपको एक रीज़न भी डालना होता है। रीज़न पे आपको लिखना है I am a student and I don't have sufficient funds to invest, so I want to close my account. Just तो रीज़न पे आपको सिंपल इतना ही लिखना है, reason I am a student and I don't have sufficient funds to invest, so I want to close my account. ये सारे कंप्लीट हो जाने के बाद आप इस मेल को सेंड कीजिएगा।
तो दोस्तों जैसे भी इस मेल को सेंड कर दोगे तो सेंड करने की अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर आपको Kotak Securities से एक मेल मिल जाता है जो कुछ इस तरह का होता है। इस मेल में आपको कहा जाता है with reference to our email we would like to inform you that your request for account closure is in progress. यहाँ पर कह रहा है कि आप जो हमें रिक्वेस्ट की है अपना कोटक अकाउंट क्लोज करने के लिए वो हम तक पहुँच गई है। और नीचे आपको ये भी कहा जाता है you will be invited by email once your account is close.
The turn around time of seven to ten working days shall be taken for this same. यहाँ पर यह भी कह रहा है कि आप आपका जो अकाउंट है वो क्लोज होने में सात से दस दिन का वक्त लग जाता है, जिसके बाद आपको कंफर्मेशन मेल दिया जाएगा कि आपका अकाउंट जो है वो क्लोज हो गई है। तो इसके लिए आपको जो है सात से दस दिन का वक्त आपको इंतज़ार करना होता है। दोस्तों जब भी आप सेवन टू टेन डेज़ आप इंतज़ार करेंगे तो सेवन टू टेन डेज़ के अंदर आपको और भी एक मेल मिल जाता है सी डी एस एल की तरफ से, जो कुछ इस तरह का होगा। इसमें आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन दी जाती है और आपको कहा जाता है कि आपका जो भी अकाउंट था वो क्लोज हो गई है। जब भी आपको सी डी एस एल की तरफ से आपको ये मेल मिल जाता है तो आपको समझना होगा आपका जो भी Kotak Securities का अकाउंट था वो टोटली क्लोज हो गई है, यानी बंद हो गई है। दोस्तों इसके अलावा अगर आपने ICICI direct, upstox, Angel Broking या ग्रो ऐप पर भी अकाउंट खोली है तो वो भी वो अकाउंट भी आप अपनी मोबाइल से ही क्लोज कर सकते हो, यानी ऑनलाइन प्रोसेस के जरिए वो सारे अकाउंट भी आप क्लोज कर सकते हो। तो उसके ऊपर भी मैं इस वीडियो बना चुकी हूँ दोस्तों। अगर आपने आपको वो भी क्लोज करनी है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सारे लिंक मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हो और ये सारे अकाउंट जो है आप अपना मोबाइल से ही क्लोज कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी है। अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और इसी तरह के नई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching. जय हिंद, खुदा हाफिज़।